बिस्मिल्ला रख्मान रहीम असलाम लेकुम उमीद करती हूँ आप सु लोग ठीक ठाक होंगे कार कारियत से होंगे अपने घरों में खुश होंगे मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अच्छे लास्ट वीडियो में आप लोशन था इसके लावा मैंने आप लोगों को यह भी डिसकस किया था कि मैं इससे पहले कौन कौन सी चीज़ा इनकी यूज कर चुकी हूँ तो अब जो चीज़ा रह गही थी मैं उनका रिव्यू आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगे यह भी मेरे पास बड़ा वह ए इसके लावा इनकी एक मुलतानी मिटि भी है वो भी मैंने यूस की वी है वो भूत अच्छी है और आप चाहे तो यूस कर सकते हैं लेवेंडर और मुलतानी मिटि इस ताना से करके उसके पर लिखा वाए वो आप यूज़ का सकते हैं अच्छे खेर इसके इलावा इनके पास इतर की और पर्फियूम्स के काफी वाइट रेंज है और मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगी कि बड़े रीजनेबल और बड़े अच्छे इनके पर्फियूम्स हैं इनकी ना देखें के बॉटल के उपर क्या लिकाव है यह जो यह इंप्रेशन्स वगएरा इनों लिखे में इस तरह की तो इनकी बिल्कुल भी फ्रेग्रंस नहीं है अच्छे इनके पर्फियूम्स से जादा अच्छे इनके इतार हैं आप इनके किसी भी आउटलेट पे जाके ट्राइ करके ले सकते हैं काफी रीजनेबल आपको मिल जाएंगे और इस तरह से ये वाली जो बॉटल है ये भी कुछ 7-800 रुपीस की मिली थी और लेकिन ये वाला जो मेरे पास है ये मुझे इसकी फ्रेग्रंस अच्छे नहीं लगती बड़ी अजीब सी इसकी फ्रेग्रंस है लेकिन इसके साथ जो बाकी बॉटल ली थी उनकी जो ये वाला जो पर्फ्यूम मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगी कि आप इनके अउडलेट पे अगर आपके करीब है कहीं पे तो वहां पे जाके आप जरूर चेक करें और रूम फ्रेशनर्स वगरा और काफी जादा रे वाइड रेंज और जरूर आप जाके चेक करें आ से क्विचेश की थी और बहुत अच्छी फ्यूर ग्लैसरीन है फील होता है आपको कि काफी अच्छी चीज है मैं इसको डेंडरिफ के लिए अपने बालों में यूज करती हूं और काफी मतलब इस तरह कि कुछ प्रोडक्स ना वाकि में वर्थ बाइंगे और बड़ी अच इसकी प्राइस है अगर आप चाहें तो अपने लिए एक लेके रख सकते हैं अब कुछ बात कर लेते हैं इनके हेर ग्रोथ वाटर के बारे में जिसकी काफी हाइप है और काफी जादे इसकी उपर वीडियो भी बनी हुए है यूट्यूब पे तो मैंने भी इसे यूज किय है तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करूं कि मुझे ये कैसा लगा है अचा अब ही जो है ये बाटल तकरीबन मतलब खाली है समझ लें काफी टाइम से मैंने यूज नहीं किया इसकी जगा मैं एक और नया दूसरा स मैंने इसकी इस्तेमाल की है तो मैं आप लोगों को अच्छे से बता सकते हूं कि इसका मतलब इसका क्या रिजल्ट है है या नहीं है इसके इलावा सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता थो कि आप लोगों को यूज कैसे करने आप इसे ड्राय हेर में भी यूज कर सकते ह और इसको आप वेट हेयर में भी यूज कर सकते हैं यानि के नहाने के फॉरां बाद भी आप इसको यूज कर सकते हैं बाकी पोर्टल यूपर इसके यह लिखा है कि यह हेर ग्रोथ सीरा में हेर को स्टॉंग करने के लिए उनको शाइनी करने के लिए हेर फॉल को प्रिवेंट कियूर करता है , इसके लाव सन रस पॉल्यूशन से जो बालों में मसले हो जाते हैं उन से ब्रोटाक्ट करता है , यह सब कुछ ख्लोम्स जो जो है इन्हों इसके ऊपर घये हुए भात कर लेते है इसकी बारे में तो इसमें बरी नाच्राइल से फ्रेक्रान्स है जा कि जैसे आमला की होती है और हिना वगयरा की इस तरह की नैचरल से बिल्कुल फ्रेग्रेंस है और इसमें लिखावा भी यह है कि इसमें हर तरह के नैचरल इंग्रेडियंट्स यूज हुए है जैसे कि मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत पड़ के बता देती हूं जिसमें आमल सीजनल हेर फॉल होता है उसको तो यह मतलब प्रिवेंट करने में और मतलब थोड़ा बहुत मदद देगा यह नहीं है कि आप यह सोचें के बिल्कुल टोटली इस पे आप डिपेंडन हो जाएं लेकिन यह है कि जो बहुत जादा स्वेयर हेर फॉल होता है जैसे कि अलुप कि आप इसको इतना ही यूस कह सकते हैं कि आप अपने बालों में अगर आप अपनी एक अच्छी हेर के रूटीन फॉलो कर रहे हैं तो उसमें आप इसको शामिल कह सकते हैं इसकी सबसे बात यह कि कोई साइड एफेक्ट नहीं क्योंके साइड गनी की बहुत सी प्रोड़क् कुछ अच्छी है कुछ नॉर्मल है और कुछ बिल्कुल भी अच्छी नहीं इस तरह से तो यह वाला जो है कि अगर आप एक अच्छी हेर के रूटीन फॉलो कर रहे हैं तो फिर उसमें इसको आप अपने शामिल कर सकते हैं आपके हेर वह शाइनी होंगे मैनेजबल होंगे इसके लावा हेर फॉल भी थोड़ा बहुत इससे कंट्रोल होई जाता है लेकिन अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपने अपनी हेर फॉल को खाली इसी के साथ ट्रीट करना है तो ऐसा विल्कुल भी नहीं होने वाला यह मैं आप लोगों को पहले ही बता दू इससे ना बाल इसक्योर होते हैं ना आपके अकसर यह होता है कि मात्रे के पास से जो बाल गिर जाते हैं उसमें भी कोई नए बाल नहीं निकलते इस तरह का कुछ भी नहीं है तो बस यह ता इसका चोटा सा रिव्यू इसके लावा इनका चार कॉल मास्क भी मैंने यूज किया है और उसका रिव्यू में अर्ड़ी अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ कि उससे मेरे फेस के उपर कैसे रियाक्शन हो गया था मुझे उस पर कमेंट आया था कि चार कॉल मास्क से इसी तरह का रियाक्शन हो जाया करता है में कोई अपनी लाइफ में pra ace time NBA चार कोल मस्क यूज नहीं आरी मैंने बहुत बार涜़ कोल मस्क दिफरिन क刁पनिस के यूज के यूज किया है मेरे वार्च कंपनी का भी चारकूल मास्क मैंने जूज किया हूए तो भब बहुत अच्छा है अगर आप लेना चाहते हैं तो उनका ले सकते हैं लिकन इस चारकूल मास्क मेरी सकें पर बुरा राश हुआ था और तकरीबन दो से तीन दिन वो सकिन उसी तरह रही है ठीक नहीं हो रही थी मतलब जलन काफी कम होगी थी लेकिन हलक हलका जैसे निशान बर जाते हैं उस तरह के पढ़ गए थे लेकिन अभी जो है वल्ला का शुकर है बिल्कुल ठीक हो और बाकी वीडियो मैंने कमेंट्स ल चार कोल मास्क को अपनी स्किन केर से निकाल दें क्योंके इस तरह की चीज रखने का कोई फायदा नहीं आपकी कंपनी का नाम ही बदनाम होता है क्योंके इसके अंदर बहुत ही अजीब सी फ्रेग्रंस डाली है मुझे ऐसा लगता है उसकी वज़ा से ये स्किन को रिटेट कि इनकी मैंने बहुत सी प्रेग्रंस देखी हैं जो के मुझे नहीं लगता के अप्टु मार्क हैं और सफिछी चीज होने से ये निहीं होता कि आप यह सूचें कि ये चीज अच्छी भी होगी इनकी बげूल भी जैसे के बहुत से बड़ा मसल्ह मैं पिर वहीं ग %13 वी इनको चाहिए कि इस चीज को ठीक करें ये अपनी और बस ये था इनकी चीजों का रिव्यू और आप लोगों का इनकी साथ कैसे एक्सपिरियंस रहा है आप लोग भी कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आयो तो लाइक क आप दीजिये काप इन्शाला मिलेंगे मिली नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिए